नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO RE-EXAM 2023 के लिए सामान्य जानकारी का प्रैक्टिस सेट-24 लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत सामान्य जानकारी के 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज के इस क्लास के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इनमें कौन सुमेलित नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सी, मलिहाबाद पेठा नगरी सुमेलित नहीं है दोस्तों। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी ऑप्शन सुमेलित दिए गए हैं। ऑप्शन ए है अलीगढ़ ताला नगरी, उपनाम है इसका, गाजीपुर का काशी की बहन और रामपुर का चाकुओं का नगर। तो ऑप्शन ए बी सी सही सुमेलित दिया गया है, जबकि ऑप्शन सी में मलिहाबाद पेठा नगरी इसका उपनाम नहीं है, सुमेलित नहीं है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, असत्य कथन का चयन कीजिए। तो असत्य कथन का चयन करना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। ऑप्शन ए दिया गया हरिवंश राय बच्चन का जन्म प्रयागराज में हुआ था। ऑप्शन बी है जयशंकर प्रसाद का जन्म वाराणसी में हुआ था। ऑप्शन सी है अकबरनामा और आईने अकबरी अबुल फजल की रचना कृति है। ऑप्शन डी है अमीर खुसरो का जन्म एटा के पटियाली नामक कस्बे में यमुना के किनारे हुआ था। तो असत्य कथन का चयन करना है दोस्तों, तो यहाँ पे असत्य कथन हो जाएगा ऑप्शन डी, अमीर खुसरो का जन्म एटा के पटियाली नामक कस्बे में यमुना के किनारे हुआ था। ऑप्शन डी यहाँ पे असत्य कथन है। बाकी सभी ऑप्शंस सही दिए गए हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ए बी सी ये सभी ऑप्शंस सही हैं। अगला question, question number third, Govind Ballabh Pant सामाजिक विज्ञान संस्था कहाँ अवस्थित है? आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट दिया गया है प्रयागराज, ऑप्शन सेकंड है लखनऊ, ऑप्शन थर्ड है वाराणसी। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा केवल फर्स्ट, प्रयागराज। गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्था प्रयागराज में अवस्थित है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से किसका नाम उत्तर प्रदेश के स्मार्ट सिटी में नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, कौशाम्बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत का पहला अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर कहाँ खोला गया है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, जयपुर में खोला गया है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पहली मृत्यु किस देश में हुई थी? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, ब्रिटेन में। Next question, question number seven, निम्न में कौन सा युग्म गलत है? तो राष्ट्रीय महोत्सव एक तरफ दिया गया है, दूसरी तरफ स्थल दिया गया है, तो आपको युग्म, गलत युग्म का चयन करना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, सिग्मो महोत्सव उत्तर प्रदेश तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, गलत युग्म दिया गया है ऑप्शन डी में। अगला क्वेश्चन, और बाकी सभी ऑप्शंस जो हैं सही दिए गए हैं। जैसे हम फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो ग्यारहवां संस्कृति महोत्सव पश्चिम बंगाल है, गुड़ महोत्सव लखनऊ और शिल्प ग्राम महोत्सव असम है, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, किस राज्य में एक नई स्कूल स्वास्थ्य योजना सेहत का शुभारंभ किया है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी हरियाणा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस नृत्य में पुरुष द्वारा महिला का रूप धारण करके नृत्य किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जोगिनी नृत्य, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, किसने बाईसवें दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट में टूर्नामेंट जीता है? दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर बनेगा option D Aravindh Chithambaram, option D यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, प्रमोद चंद्र मोदी कौन है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए राज्यसभा के महासचिव हैं, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, संजय भट्टाचार्य किस देश के राजदूत उच्चायुक्त हैं? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे रूस, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भाई I am Hindu पुस्तक के लेखक कौन है? तो भाई I am Hindu पुस्तक के लेखक शशि थरूर हैं, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, 6 सितंबर 2022 को सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई है? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन डी नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारतीय रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने का लक्ष्य है, कब तक है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2030 तक, ध्यान रखिएगा। Question number sixteen, Amrabad tiger reserve किस राज्य में है? तो अमराबाद टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तेलंगाना राज्य में स्थित है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, उन्नीसवीं विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? तो राइट आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का दोस्तों ऑप्शन फर्स्ट बुडापेस्ट हंगरी, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, कार्टोसैट जीरो थ्री उपग्रह का प्रक्षेपण यान था। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा P S L V C forty seven, option B यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, इनमें से कौन मानव रहित अंतरिक्ष यान उड़ान है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, ए और बी दोनों, गगनयान फर्स्ट और गगनयान टू दोनों यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं, गृह मंत्रालय निम्नलिखित में से किसके पास है? तो गृह मंत्रालय किसके पास है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन बी श्री अमित शाह के पास है गृह मंत्रालय, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मुफ्त शिक्षा योजना और प्राणवायु देवता पेंशन स्कीम किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी हरियाणा राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है दोस्तों, सेहत ओपीडी पोर्टल जारी करता है, कौन जारी करता है? रक्षा मंत्रालय, केंद्र सरकार, केंद्रीय कोयला मंत्रालय, सर्वोच्च न्यायालय। तो सेहत ओपीडी पोर्टल रक्षा मंत्रालय जारी करता है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23, मुस्कान पहल का संबंध किससे है? तो मुस्कान पहल का संबंध आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, गरबा लोक नृत्य शैली कहाँ प्रचलित है? तो गरबा लोक नृत्य शैली कहाँ प्रचलित है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, गुजरात से संबंधित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25, पंडित किशन महाराज किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, तबला। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, कान्हा किसली किस लिए प्रसिद्ध है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित कथनों में से कहाँ शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है? ऑप्शन ए है, फर्स्ट दिया गया है मेरठ में, सेकंड है सहारनपुर में, थर्ड है विंध्याचल में और फोर्थ है वाराणसी में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, केवल सेकंड, यानी कि सहारनपुर में, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है, कितनी होती है दोस्तों? तो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेमी होती है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है दोस्तों, इनमें से कौन सुमेलित विकल्प नहीं है, उसका चयन करना है। ऑप्शन ए दिया गया है वायुदाब मापन बैरोमीटर, ऑप्शन बी है हवा की गति तथा शक्ति की माप अनीमोमीटर, ऑप्शन सी है वायुमंडल के दाब में परिवर्तन बायरोग्राफ, ऑप्शन डी है हृदय गति की जांच कैलिपर्स। तो दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुमेलित नहीं दिया गया है दोस्तों, हृदय गति की जांच कैलिपर्स, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन नंबर 30, अकबर का संरक्षक बैरम खां किस मत का अनुयायी था? तो राइट आंसर बनेगा option B Shia, option B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययता है, यह किस आंदोलन का नारा है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए चिपको आंदोलन, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, जिला स्तर पर आईआईटी, आईआईटी जेई का नीट जैसी परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग प्रदान करना किस योजना का मुख्य उद्देश्य है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सी, मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना, ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 है, मौर्य काल के गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल के गुप्तचरों को क्या कहा जाता था दोस्तों? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, गूढ़ पुरुष कहा जाता था, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 34, बी आर अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने बड़ा सहयोग दिया? ऑप्शन ए है नाभा के महाराज ने, जूनागढ़ के नवाब ने, मैसूर के महाराज ने, बड़ौदा के महाराज ने। तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, बड़ौदा के महाराज ने। ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है व निष्पादित करता है कहलाती है। क्या कहलाती है? मशीनी भाषा, अमेरिकन भाषा, गुप्त प्रच्छल भाषा, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, मशीनी भाषा कहलाती है। ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 36 है, अरावली श्रेणियां किस राज्य में स्थित हैं? तो अरावली श्रेणियां बतानी है दोस्तों कहाँ पर स्थित है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राजस्थान में स्थित है। अरावली श्रेणियां राजस्थान राज्य में स्थित है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, सितंबर 2022 को कहां पर शिक्षक पर्व 2022 का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन ए दिया गया है लखनऊ, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है नई दिल्ली, ऑप्शन डी है पटना। तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन सी, नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 38, 9 सितंबर 2022 को किसने प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान को शुरू किया है? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन सी, द्रौपदी मुर्मू। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 39, सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है। तो इनमें से कौन सा सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए, यूरोप सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 40 है, निम्न में से किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कावेरी, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 है, भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं। तो इनमें से कौन सी नदी भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियों के अंतर्गत आएगा? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, कावेरी, गंगा और महानदी भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं। क्वेश्चन नंबर 42 है, भारत में जूट अधिकतम क्षेत्र कहाँ पर है? तो भारत में जूट का अधिकतम क्षेत्र कहाँ पर है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिम बंगाल, इसका सही जवाब है दोस्तों। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 43 है, प्रथम कृषि गणना कब की गई थी? तो प्रथम कृषि गणना कब की गई थी? ऑप्शन ए दिया गया 1970 ईस्वी, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी, ऑप्शन सी है 1960, ऑप्शन डी है 1950 ईस्वी। तो प्रथम कृषि गणना 1970 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 44 है, जन योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो जन योजना का प्रारूप एम एन रॉय के द्वारा तैयार किया गया था। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45, इनमें से कौन सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला द्वीप है? आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए जावा। जावा सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला द्वीप है दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 46 है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे ऑप्शन सी 31.2%, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति को शक्ति प्राप्त है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, संविधान से लिया गया है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए अनुच्छेद 143, इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन बी दिया गया है दोस्तों अनुच्छेद 123। आपको कमेंट्स करके बताना है अनुच्छेद 123 के अंतर्गत क्या आएगा। तो यहाँ पे आपको कमेंट्स के माध्यम से आपको बताना है इस क्वेश्चन का right answer. Question number 40 है यहाँ पे, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन कब किया गया है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी फरवरी 2009, इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे option D Kajri Bundelkhand, option D यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ स्थित है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कानपुर। तो दोस्तों ये रहे सामान्य जानकारी का 50 क्वेश्चंस को आपने सॉल्व किया। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आती है तो क्लास को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सपोर्ट करते रहिए दोस्तों, लाइक और शेयर करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए, इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिए दोस्तों, प्यार देते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।